नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MedPharma 24x7 में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे inzofresh 10 tablets के बारे में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Inzofresh 10 tablets Mankind pharma द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है, जिसके एक स्ट्रिप में 10 टैबलेट होता है और इसके एक स्ट्रिप की कीमत है फिफ्टी नाइन रुपीज़। इस मेडिसिन का जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है यानी सॉल्ट कॉम्पोजिशन, वो है zolpidem 10 मिलीग्राम। बात करेंगे इसके यूजेस के, यानी किस मेडिकल कंडीशंस में ये दवा रिकमेंड किया जाता है। तो ये एक तरह की हिप्नोटिक दवा है जो कि insomnia जैसी बीमारी को ठीक करने के लिए रिकमेंड किया जाता है। insomnia एक ऐसी बीमारी है जिसमें आपको रातों को जल्दी नींद नहीं आती है। तो अगर आपको रातों को जल्दी नींद नहीं आती है, या फिर अगर आप रातों को बार-बार नींद से जगते हैं, या फिर आप सुबह बहुत जल्दी उठ जाते हैं, छः से आठ घंटे की नींद पूरी नहीं हो पाती, तो ऐसे केसेस में डॉक्टर इस मेडिसिन को रिकमेंड करते हैं। तो ये दवा लेने पर आपको अच्छे से नींद आएगी और आप अपनी नींद पूरी कर पाएंगे। बात करेंगे इसके Dose के। आप इस दवा को रात को ले सकते हैं सोने से पहले, लेकिन आप ये ध्यान रखें कि आपको ये दवा हर दिन सेम टाइम पर ही लेना है। तो अगर आप इस दवा को आज रात 10 बजे ले रहे हैं तो कल भी आप इस दवा को रात 10 बजे ही लें। आपके कंडीशन को देखते हुए आपके डॉक्टर ने आपके लिए जो Dose एडवाइस किया है आप वही फॉलो करें। बात करेंगे कुछ Side Effects के। तो ये दवा लेने पर आपको memory loss, hallucinations, agitation, headache, vertigo, diarrhoea, nausea, vomiting, back pain, fatigue, stomach pain, double vision या डिप्रेशन जैसे Side Effects देखने को मिल सकता है, जो कि रेयर होते हैं, इतने सीरियस नहीं है। लेकिन अगर आपको लगे इनमें से कोई भी Side Effects आपको परेशान कर रहा है तो आप अपने डॉक्टर को कंसल्ट कर सकते हैं। बात करेंगे कुछ प्रिकॉशंस के, यानी ये दवा लेने के दौरान हमें किन बातों का ख्याल रखना है। तो अगर आपको लीवर या किडनी की प्रॉब्लम है, या फिर अगर आपके मसल्स वीक हैं, या फिर अगर आपको ब्रीदिंग की प्रॉब्लम है, सांस लेने में दिक्कत आती है, या फिर अगर आपको स्लीप वॉकिंग डिसऑर्डर है, यानी अगर आप नींद में चलते हैं, तो ये दवा आपके लिए रेकमेंड नहीं किया जाता, आप ये ध्यान रखें। ये दवा लेने पर आपको डिजीनेस हो सकता है, यानी आपको नींद आ सकती है, तो ये दवा लेने के बाद आप ड्राइव ना करें। ये दवा लेने के दौरान आपको अल्कोहल का सेवन नहीं करना है। ये दवा लेने के दौरान अगर आपको लगे कि आपका मूड चेंज हो रहा हो, आपके बिहेवियर में कुछ चेंजेस आ रहे हैं, आप हमेशा डिप्रेस्ड रहते हैं, या फिर अगर आपको सुसाइडल थॉट्स आ रहे हैं, तो आप अपने डॉक्टर को इमीडिएटली कंसल्ट करें।
अगर आप किसी और मेडिकेशंस पर हैं, यानी अगर आप किसी और डिजीज़ का दवा ले रहे हैं तो आप अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएं। अगर आप प्रेग्नेंट हैं या ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं तो आपके लिए ये दवा रिकमेंड नहीं किया जाता, आप ये ध्यान रखें। ये दवा 18 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए रिकमेंड नहीं किया जाता, तो हमें ये बात ध्यान में रखना है। तो ये था दोस्तों आज inzofresh 10 tablets के बारे में। इसके रिगार्डिंग अगर आपको और कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।